Hello everyone, this is Aman Agarwal. So guys, आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं TCS smart hiring result date के बारे में। सो गाइस, काफी टाइम से काफी स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं TCS Smart Hiring के रिजल्ट का। अभी काफी स्टूडेंट्स ने फोर्टीन्थ फैब के अंदर, मैं आप सभी स्टूडेंट्स को बता देता हूं, काफी स्टूडेंट्स ने फोर्टीन्थ फैब के अंदर अपने असेसमेंट दिया है, ठीक है, अपना ऑनलाइन असेसमेंट दिया है, जिसके अंदर आपने aptitude, reasoning, verbal ability and coding section वहां पे अटेम्प्ट किया है। अब फोर्टीन्थ फैब के बाद काफी स्टूडेंट्स वेट कर रहे हैं, काफी मुझे मेल्स आई है, काफी कमेंट आई है कि भैया कब तक रिजल्ट रिसीव हो जाएंगे। सो गाइस, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोग को एक एक्सपेक्टेड रिजल्ट डेट बता देता हूं कि कब तक आप लोग के रिजल्ट रिसीव हो जाएंगे। एंड सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि भैया इंटरव्यू अब हमारे हो गए, अब जैसे आपका असेसमेंट हुआ है, अब आपका असेसमेंट के बाद जितने स्टूडेंट शॉर्टलिस्ट हो गए, अब आप लोग को आएगी इंटरव्यू मेल, ठीक है, अब आप लोग को इंटरव्यू मेल आनी है। एंड क्या कट ऑफ रहेगी, मैं एक कट ऑफ भी बता देता हूं कि कट ऑफ क्या रहने वाली है। इस वीडियो के अंदर कट ऑफ के बारे में भी डिस्कस करने वाले हैं कि नियर बाई कट ऑफ क्या रहेगी। एंड अब जो भैया इंटरव्यू हो गया, हमारे इंटरव्यू के अंदर क्या आने वाला है, इंटरव्यू की प्रिपरेशन कैसे करें, इंटरव्यू के लिए कहां से प्रिपेयर करें, सो वो सारी चीजें आज की इस वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं। सो वीडियो स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के साथ। एंड अब तक जितने स्टूडेंट्स ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सो अभी के अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी हम रिजल्ट डेट देखने वाले हैं, सो वीडियो एंड तक देखना, बीच में स्किप करोगे सो आपको कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिलने वाली है। अभी मैं आप लोगों को एक सरप्राइज देने वाला हूं। एंड जितने भी हमारे व्यूअर्स हैं, जितने भी हमारे स्टूडेंट्स हैं, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक सरप्राइज लेकर आ चुका हूं। एक छोटा सा गिफ्ट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए लेकर आ चुका हूं। आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक Free Webinar, एक फ्री मास्टर क्लास, या फिर आप एक फ्री सेशन बोल सकते हो, आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक होस्ट किया गया है। एंड ये सेशन आप कैसे अपनी सीट ले सकते हो वो मैं बता देता हूँ। प्लेसमेंट पे चर्चा, ये हमारा टॉपिक रहने वाला है। आप लोग को डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक मिल जाएगा। एंड यहाँ पे आप जैसे नीचे स्क्रॉल डाउन करोगे, यहाँ पे आपको सर्विस बेस्ड मॉक इंटरव्यूज के अंदर आपके भैया की प्रोफाइल मिल जाएगी। आपको आपके भैया की प्रोफाइल पे जाना है एंड उसके बाद आप लोग को यहाँ पे सेशन मिल जाएगा प्लेसमेंट पे चर्चा। आप लोगों के लिए एक छोटा सा गिफ्ट है, जितने भी स्टूडेंट्स ने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है, सो आप सभी स्टूडेंट्स के लिए एक छोटा सा गिफ्ट है प्लेसमेंट पे चर्चा वेबिनार, बिल्कुल फ्रीली आप सभी स्टूडेंट्स के लिए होस्ट किया गया है। इस वेबिनार के अंदर, इस सेशन के अंदर हम सारी चीजें डिस्कस करने वाले हैं, सारे डाउट्स कवर करने वाले हैं। काफी स्टूडेंट्स को प्लेसमेंट के लेकर काफी सारे डाउट्स है, काफी स्टूडेंट्स के इंटरव्यू के अंदर रिजेक्शंस आ रहे हैं, काफी स्टूडेंट्स के असेसमेंट के अंदर शॉर्ट लिस्टिंग नहीं आती है। सो जो भी आपके प्लेसमेंट्स पे डाउट है, ये पूरा पूरा सेशन प्लेसमेंट पे चर्चा, जैसे आप नाम से ही समझ चुके होंगे पूरा पूरा सेशन काफी ज्यादा अमेजिंग होने वाला है एंड ओनली टॉप 300 स्टूडेंट्स के लिए सेशन रहने वाला है। ऑलरेडी काफी सारी सीट्स बुक हो चुकी है, कुछ लिमिटेड सीट्स बची है। अगर आप लोग तुरंत के तुरंत प्रायोरिटी बेसिस पे ले पाओ तो ले लेना, बाद में मुझे मत बोलना because only 300 seats है। जैसे ही 300 सीट्स फिल हो जाएगी उसके बाद बैक एंड से ही ये आपका सेटिंग है कि 300 सीट्स होने के बाद आप लोग को एक्सेस नहीं मिलेगा। सो, इस सेशन के अंदर ओनली 300 सीट्स है। सो, अभी के अभी अपनी सीट बुक कर लेना, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। एंड ये तो आपको करना ही करना है। Another which is most important thing, यार ये लोग बिल्कुल फ्री में रेफरल दे रहे हैं। अब आप सभी स्टूडेंट्स का काम है कि आपको रेफरल लेना है या नहीं लेना है। आपको कोई भी ऑफ कैंपस अपॉर्चुनिटी मिलती है आपको डायरेक्टली वेबसाइट पे आना है, ठीक है। ऑलरेडी मैं भी इस वेबसाइट पे प्रेजेंट हूँ, मैंने आपको दिखाया। एंड यहाँ पे आपको आना है, यहाँ पे आप फ्रीली रेफरल ले सकते हो, कितनी बड़ी कंपनी हो कितनी छोटी कंपनी हो, यहाँ पे सब कंपनी के सॉफ्टवेयर इंजीनियर यहाँ पे है एंड फ्री में आपको रेफरल मिल जाएगा। अब आपका टीसीएस का आपका इंटरव्यू होगा, सो उसके लिए आप अपना रेज्यूमे रिव्यू करा लेना। यहाँ पे आपको बहुत सारी प्रोफाइल्स मिल जाएगी, किसी भी प्रोफाइल पे आपको जाना है। देखो रेज्यूमे के अंदर काफी सारी मिस्टेक्स होती है जो हमें नहीं पता होती है, सो वे रेज्यूमे रिव्यू करा के आपको पता चलेगी। एंड अगर उनमें कुछ चेंजेस होगा तो आप रेज्यूमे में चेंज कर लोगे अपने इंटरव्यू से पहले। यहाँ पे आप रेज्यूमे रिव्यू पे जाना, रेज्यूमे रिव्यू पे जाके बिल्कुल फ्री में आपको अपना टाइम और अपना स्लॉट बुक करना है। वन टू वन आप अपना रेज्यूमे रिव्यू करा सकते हो। यहाँ पे आपको कंफर्म डिटेल्स पे जाना है, मैं आपको बता देता हूँ। जैसे आप कंफर्म डिटेल्स पे जाओगे, name, email, what is the call about, phone number, and यहाँ पे आप थ्री हंड्रेड रुपीज देख पा रहे होगे। आपको सेशन रिकॉर्डिंग हटा देना है, बिल्कुल फ्री में आप रेज्यूमे रिव्यू करा लोगे। सो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक है, वेबिनार एंड रेज्यूमे रिव्यू, अभी के अभी जाके अपनी सीट बुक कर लो। फाइनली अब बात करने वाले हैं अपने रिजल्ट की डेट के बारे में कि भैया कब तक रिजल्ट एक्सपेक्ट हम कर सकते हैं, कब तक हमारे रिजल्ट आ सकते हैं, कब तक हमारी इंटरव्यू मेल आ सकती है। सो, पहले तो मैं आप सभी स्टूडेंट्स को कहूंगा कि अभी से अपनी इंटरव्यू प्रिपरेशन कर दो। एंड इंटरव्यू प्रिपरेशन भी बताने वाला हूं कि आपको कहां से करनी है, कैसे करनी है, क्या-क्या चीजें आने वाली है, सारी चीजें बताने वाला हूं। अब बात करते हैं रिजल्ट डेट के बारे में। देखो अभी आप सभी स्टूडेंट्स ने, काफी स्टूडेंट्स ने फोर्टीन्थ फैब के अंदर अपने दिए है असेसमेंट, ठीक है। अभी आप सभी स्टूडेंट्स ने असेसमेंट दिया है, अप्रोक्स आपका वन वीक ऑलरेडी हो चुका है एंड अभी तक रिजल्ट का नाम निशान नहीं है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। देखो टीसीएस, टीसीएस के जब भी रिजल्ट्स आते हैं, जब भी असेसमेंट के रिजल्ट्स आते हैं, इंटरव्यू के रिजल्ट्स आते हैं, थोड़ा सा टाइम टेकिंग प्रोसेस होता है, थोड़ा सा टाइम लगता है। बहुत बड़ी कंपनी है, बहुत सारे स्टूडेंट्स ने असेसमेंट दिया, सो थोड़ा सा यहाँ पे टाइम लगता है। बट कब तक भैया आ सकता है रिजल्ट वो आप हमें बता दो। सो गाइस आप लोग एक्सपेक्ट कर सकते हो फिफ्टीन टू ट्वेंटी डेज।
Fifteen to twenty days usually, अभी काफी बार टीसीएस ने स्मार्ट हायरिंग लेके आई है, तो यूजुअली 15 टू 20 डेज आपके रिजल्ट को लग जाते हैं। एंड ये कभी-कभी डिले होके 1 मंथ भी हो जाता है, ये डिले होके आपका 1 मंथ भी हो जाता है। So with in 1 month expect कर सकते हो आपका रिजल्ट आ जाएगा। आप एक्सपेक्ट कर सकते हो मार्च के अंदर, मार्च के फर्स्ट वीक के अंदर आपका रिजल्ट आ जाएगा। फर्स्ट वीक ऑफ मार्च आपका रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। ये फर्स्ट मार्च नहीं है, फर्स्ट वीक ऑफ मार्च है, ठीक है। So first week of March तक आपका रिजल्ट एक्सपेक्ट कर सकते हो कि आ जाएगा। एंड अपनी मेल्स, बार बार बोल रहा हूं, अपनी मेल्स रेगुलर बेसिस पे चेक कर लेना, क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया 15 टू 20 डेज, कभी कभी ये टाइम सही टाइम पे आ जाता है कि 15 डेज के अंदर आपका रिजल्ट आ गया, एंड कभी कभी डिले भी हो जाता है, ठीक है। सो हो सकता है कि आपका रिजल्ट आपके फैब के एंड तक आ जाए या मार्च के बिल्कुल स्टार्टिंग में आ जाए। सो बहुत जल्दी आपका रिजल्ट आ सकता है, विद इन 1 और 2 वीक के अंदर भी आ सकता है। बट अगर थोड़ा सा डिले हुआ तो वो 1 मंथ तक भी डिले हो सकता है। सो आप एक्सपेक्ट कर सकते हो 15 टू 20 डेज। कितने बताया मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को, 15 टू 20 डेज आपके असेसमेंट होने के बाद। ये हमने काफी बार एनालिसिस किया है, ठीक है। काफी बार एनालिसिस करने के बाद कि टीसीएस के जब असेसमेंट होते हैं उसके कितने टाइम बाद रिजल्ट्स आते हैं, तभी ये वीडियो बनाई गई है, तभी आप लोग को ये डेट बताई गई है कि 15 टू 20 डेज गाइज आप एक्सपेक्ट कर सकते हो। एंड इस टाइम में अपने इंटरव्यू प्रिपरेशन कर दो स्टार्ट। इंटरव्यू प्रिपरेशन आप सभी स्टूडेंट्स को स्टार्ट कर देनी है। अब भैया इंटरव्यू प्रिपरेशन स्टार्ट करने को तो आपने बोल दिया, बट कैसे स्टार्ट करें? सो आप डोंट वरी, कोई भी टेंशन लेने की नीड नहीं है, सारी चीजें बताने वाला हूँ। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। अभी एक अमेजिंग वन शॉट आप सभी स्टूडेंट्स के लिए आने वाला है। जैसे हमने TCS smart coding one shot बनाया था, काफी स्टूडेंट्स को ऑलरेडी हेल्प किया है, काफी स्टूडेंट्स की पर्सनल ईमेल आई है कि भैया उसमें से काफी क्वेश्चंस आए हैं, मतलब कोडिंग जो आपने कराई थी उसमें से हमें क्वेश्चन आए हैं, काफी स्टूडेंट्स की मेल आई है। सो ऐसे ही हम TCS smart interview one shot बनाने वाले हैं। बहुत जल्दी इंटरव्यू वन शॉट आपको चैनल पे मिल जाएगा, TCS smart interview one shot. So इसके लिए आप सभी स्टूडेंट्स को करना क्या है, चैनल को सब्सक्राइब एंड नोटिफिकेशन ऑन कर लेना। जैसे ही वन शॉट अपलोड होगा आपको तुरंत के तुरंत वीडियो आपको दिख जाएगी, आपको नोटिफिकेशन आ जाएगी। एंड इस इंटरव्यू वन शॉट के लिए आपको कमेंट करनी है, जितनी ज्यादा कमेंट होगी बिलीव मी उतनी जल्दी ये वन शॉट आप लोग के लिए लाकर रख दूंगा, आपको चैनल पे मिल जाएगा, ठीक है। अब तो मैंने आपको बिल्कुल श्योरिटी में बोल दिया, बस आप लोग की कमेंट्स चाहिए। मैं बता रहा हूं जितनी ज्यादा कमेंट्स होगी उतनी जल्दी आ जाएगा वन शॉट। सो जल्दी जल्दी कमेंट कर दो। टीसीएस स्मार्ट वन शॉट बिल्कुल फ्रीली इस चैनल पे आपको मिल जाएगा। 1 टू 2 आवर का ये वन शॉट होने वाला है एंड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट इंटरव्यू क्वेश्चंस इस वन शॉट के अंदर हम कवर करने वाले हैं। सो होप्स आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक जरूर कर देना। एंड अगर आपको कोई भी डाउट्स है सो कमेंट सेक्शन आप सभी स्टूडेंट्स के लिए ओपन है, कमेंट सेक्शन के अंदर आप कमेंट कर सकते हो। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।